हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to your very own Patel's kitchen. मैं हूं मुबीना पटेल और आज के वीडियो में बनाते हैं सर्दी के लिए बहुत ही ख़ास adadiya pak, बिल्कुल गुजराती स्टाइल, एकदम ऑथेंटिक और इजी रेसिपी है। तो सबसे पहले adadiya का मसाला बनाएंगे। आधा मैंने जायफल ले लिया है, आठ से दस मैंने पिपरी मूल ले लिए हैं, दस इलायची ले ली है, आठ लौंग ले लिए हैं, half teaspoon black pepper corns और एक दालचीनी का टुकड़ा छोटे छोटे पीस में तोड़ के ले लिया। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी दो टेबलस्पून सौंठ, यानी कि सूंठ जो ड्राई जिंजर पाउडर होता है वो, और मैं मिक्सी को अच्छे से घुमा लूँगी और ये हमारा adadiya pak का स्पेशल मसाला रेडी है। तो चलो अब adadiya pak बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी में मैं यूज़ करने वाली हूँ चार सौ ग्राम उड़द की दाल का आटा। तो आपको रेडीमेड मिलता है तो वो लीजिए, नहीं तो मैंने क्या किया है कि चार सौ ग्राम उड़द की दाल को पैन में हल्के से रोस्ट कर लिया। आप धूप में सुखा कर भी रख सकते हो। तो दाल थोड़ी क्रिस्पी हो जाए इसके बाद मैंने इसको मिक्सी में पीस लिया। इसके अंदर मैंने पचास ग्राम बेसन ऐड किया, पचास ग्राम गेहूं का आटा ऐड किया। अब इन तीनों आटों को अच्छे से मिला लूँगी। इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी चार टेबलस्पून गरम दूध और चार टेबलस्पून गरम घी। तो अभी घी और दूध को मिलाने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, इससे ही जो adadiya pak बनेगा वो जो हलवाई की दुकान पे मिलता है वैसा टेस्ट आपको आएगा। तो इसको गुजराती में बोलते हैं डाबो देवो। ये प्रोसेस को गुजराती में डाबो देवो बोलते हैं। तो मतलब इसको अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से इसको प्रेस कर देना है। एक बर्तन में इस तरीके से आप ले लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए तीनों आटे, घी और दूध। घी और दूध गर्म होना चाहिए और इस तरीके से मिक्स करते रहिए, मिक्स करते रहिए। इस रेसिपी में हम कोई मावा वगैरह भी नहीं यूज़ करेंगे, लेकिन ये दानेदार adadiya pak बनेगा तो उसका मेन प्रोसेस यही है डाबो देवो। तो बस अभी दोनों हाथों से मैं इसे इस तरीके से प्रेस करते रहूँगी और अच्छे से प्रेस करने के बाद मैं इसे कवर करके बीस मिनट के लिए रख दूँगी। बीस मिनट के बाद मैं इसे यूज़ करूँगी adadiya pak बनाने के लिए। तो ये डाबो देवो बहुत ज़रूरी होता है। तो बस अभी इसे छोड़ देना है, इसके बाद बाकी की तैयारियां कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं पचास ग्राम जितना घी यूज़ करूँगी और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी सौ ग्राम गुंदर, यानी कि गोंद, एडिबल गम होता है ये, जिसको गुजराती में हम लोग गुंदर बोलते हैं। तो ये एडिबल गम को मैं घी के अंदर अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो ये देखो, ये बिल्कुल पॉपकॉर्न की तरह होने लगेगा। तो ये एक एक पीस अच्छे से पफ हो जाए तब तक इसे घी के अंदर फ्राई कर लेना है और हाथ से इसे प्रेस करके देखना अच्छे से क्रश हो जाता है तो ही आपको इसे निकालना है, अदरवाइज़ ये कच्चा रहेगा तो आपके दांतों में चिपकेगा।
इसीलिए ये गूंद को अच्छे से पफ कर लेना है कि ये बिल्कुल भी दांतों में न चिपके और इसे तोड़ने पर ही आपको महसूस होगा कि हाँ ये अच्छे से पफ हुआ है कि नहीं। तो मैं एक एक पीस को इस तरीके से ट्राई कर रही हूँ कि अच्छे से पफ हो जाए और ये हो गए हैं तो मैंने इसे साइड में प्लेट में निकाल लिए। अब मैं एक टीस्पून जितना घी ऐड करूँगी पैन में और जो मैंने काजू, बादाम और पिस्ते चॉप किए हैं उनको भी अच्छे से रोस्ट कर लूँगी घी के अंदर क्योंकि टेस्ट अच्छा आ जाए। तो यहाँ पर मैंने 50 ग्राम काजू, 50 ग्राम बादाम और 50 ग्राम पिस्ते ले लिए हैं। आप आपकी चॉइस के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो और आप कोई अखरोट वगैरह ऐड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो मैंने उसे भी निकाल लिया। तो अभी 20 मिनट हो गई है और आटा भी अच्छे से रेडी है। तो मैंने 200 ग्राम घी ऐड किया है और इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी ये आटा। तो इसे इस तरीके से हाथ से खोलकर ऐड कीजिए क्योंकि हमने इसको प्रेस किया। तो ये आटा सेट हो गया था, प्रेस होकर उसके साथ घी दूध भी था, तो इसीलिए हाथ से इस तरीके से खुला करके ऐड कर दीजिए और बस स्पैचुला की हेल्प से इसे मिक्स करते रहिए। तो इस रेसिपी में मैं टोटल 400 ग्राम घी यूज़ करने वाली हूँ, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी। तभी मुझे ड्राई लगा तो मैंने थोड़ा घी ऐड किया था यहाँ पर और बाकी का जो घी है मैं बाद में लास्ट में यूज़ करूँगी। तो फ्रेंड्स अभी मैं इसको भून लूँगी अच्छे से, फ्लेम को मीडियम रखना है और बिल्कुल भी घाई नहीं करनी है। तो स्टार्टिंग में ये मिक्सचर ऐसा लगेगा कि बहुत हार्ड हो रहा है, बहुत टफ हो रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये भूनता जाएगा वैसे वैसे लाइट एंड फ्लफ़ी होता जाएगा और मतलब आप जब मिक्स करोगे तो अच्छे से ये मिक्स होता रहेगा। स्पैचुला चलाओगे तो तकलीफ़ नहीं होगी, आप देख सकते हो। और हल्का हल्का घी भी रिलीज़ होगा। तो मैंने, आपने देखा मैंने दो टेबलस्पून जितना घी ऐड किया था। तो अभी मैं इसे अच्छे से भून लूँगी, भूनती रहूँगी। पंद्रह से बीस मिनट तक इसे भून लेना है। ये अच्छे से लाइट एंड फ्लफ़ी हो जाए और कलर भी उसका अच्छा सा चेंज हो जाना चाहिए, कलर हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखो मैंने और वन फोर्थ कप जितना घी ऐड किया और अच्छे से भून लिया और आप देख सकते हो मिक्सचर बहुत ही फ्लफ़ी और लाइट हो रहा है और कलर भी हल्का हल्का चेंज हो रहा है। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखिए तो ही आपका आटा अच्छे से भुनेगा और अच्छी खुशबू भी आ रही है। लेकिन अभी और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर और भूनना है और बाद में फ्लेम को ऑफ करना है। तो आप देख रहे हो कलर बहुत अच्छा आने लगा है, लेकिन अभी मैं और इसे भूनूंगी, बाद में मैं इसे फ्लेम को ऑफ कर दूंगी। तो टोटल 20 मिनट तक मैंने इसे भून लिया और अब मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है। आप देख सकते हो कलर बहुत अच्छा हो गया है।
तो बस ये आटा और घी का मिक्सचर साइड में रख देना है। अब मैं गुड़ की चाशनी बना लूँगी। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया है 400 ग्राम गुड़। तो यहाँ पर मेरे पास ये क्यूब्स थे तो मैंने वो यूज़ किए। आपके पास जो गुड़ अवेलेबल हो वो यूज़ कर सकते हो। मैं इसके अंदर वन थर्ड कप पानी ऐड करूँगी और फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब गुड़ इसके अंदर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो गुड़ की चाशनी बना कर के ऐड करने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जो हम बाहर की दुकानों से लाकर खाते हैं adadiya pak, वो वैसा ही बनेगा। तो फ्रेंड्स, अच्छे से गुड़ को मेल्ट करते रहिए, चलाते रहिए। अभी गुड़ पाँच मिनट में मेल्ट हो जाएगा, मतलब पाँच मिनट में ये चाशनी रेडी हो जाएगी। चार मिनट भी ले सकती है। मेरा गुड़ थोड़ा हार्ड था इसलिए पाँच मिनट लगे। तो फ्रेंड्स, ये adadiya pak बहुत हेल्दी होता है, आपको विंटर में इसे खाना ही चाहिए और आप न्यू मॉम को भी इसे दे सकते हो। तो गुड़ की चाशनी रेडी होने पर मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूंगी और उसको भी थोड़ा टेम्परेचर लूज़ करने के बाद मैं आटे के अंदर ऐड कर दूंगी। तो आटा का भी जो टेम्परेचर था वो कम हो गया है। तो आप दोनों को गरम-गरम में नहीं मिलाएंगे, दोनों थोड़े टेम्परेचर लूज़ कर दे इसके बाद ही ऐड करेंगे, नहीं तो आपका adadiya pak ख़राब हो जाएगा, इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तब मैं चाशनी इसके अंदर ऐड कर दूंगी आटे के अंदर, और मैं इसके अंदर ऐड करूंगी जो गुंदर मैंने फ्राई किया था गुंद, और उसको मैंने क्या किया मिक्सी में क्रश कर लिया है। तो आप देख सकते हो, आप वैसे भी डाल सकते हो, लेकिन मिक्सी में क्रश करके ऐड करने से अच्छा टेस्ट आता है और अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो ये जो adadiya pak का मसाला बनाया था वो मसाला है। तो यहाँ पर मसाला आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। किसी को तेज़ पसंद है तो वो पूरा ऐड कर दे, या फिर आप दो टेबलस्पून तीन टेबलस्पून ऐसा ऐड कर सकते हो। मैंने ऐड कर दिए जो नट्स मैंने फ्राई किए थे वो सारे, और थोड़े से मैंने डेकोरेशन के लिए रखे हैं। मैंने एक ट्रे को ग्रीस करके रखा है और मैं ये मिक्सचर को ट्रे के अंदर सेट कर दूंगी। पहले मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। मैंने थोड़ी खसखस भी ऐड की, खसखस का टेस्ट भी इसके अंदर बहुत अच्छा आता है। और फ्रेंड्स, ये कमर दर्द और जो घुटनों में दर्द होता है इसके लिए भी बहुत अच्छा है, आपको इससे बेनिफिट होगा। तो मैं ट्रे में इसको फैला लूँगी और सेट होने के लिए छोड़ दूँगी चार घंटे के लिए, या फिर आप ओवरनाइट भी रख सकते हो। यहाँ पर हल्का कटोरी से आप प्रेस करके रख दीजिए तो नट्स और खसखस जो ऐड की है वो चिपक जाए। और बस चार घंटे के बाद ये सेट हो गया है। तो मैं इसको कट लगा देती हूँ।
आप आधे घंटे के बाद कट लगाएंगे तो इतना टफ नहीं होगा, मैं भूल गई थी। तो बस अब मैं कट्स लगा देती हूँ और उसको निकाल लेती हूँ और माशाअल्लाह adadiya pak रेडी है। आप इसे कंटेनर में भर के स्टोर कीजिए और महीने भर तक खा सकते हो। तो इसका टोटल वेट अप्रॉक्स डेढ़ किलो से ज़्यादा हो गया होगा। तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर करना, मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आपकी रेसिपी भी कमेंट करना, दुआओं में ज़रूर याद रखना। So that's it for today. Thank you. अल्लाह हाफिज़।